दोस्तों आज हम देख रहे हैं इन्फो फाइल के बारे में, ठीक है, कि जब भी आप कोई थीम बनाते हो तो आप एक, आपको एक info.yml file बनानी पड़ती है, ठीक है। info.yml file का क्या मतलब है? तो info.yml file का मतलब यहाँ पे ये है कि ये एक YML file होती है, मतलब की और वैल्यू पेयर के साथ ये फाइल बनती है और इसमें कुछ मैंडेटरी पैरामीटर होते हैं जो हमको मेटा डेटा मतलब थीम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन और जो ड्रूपल का सिस्टम होता है उसको थीम की थीम की डिटेल को गेट करने में हमारी हेल्प करता है। ये जो फाइल है वो हेल्प करती है ड्रूपल की। तो जो की वैल्यू पैरामीटर होते हैं उसमें सबसे पहला पैरामीटर होता है नेम, राइट। जैसे मान लो मैंने लिखा नेम और मैं यहाँ पे कूलन और यहाँ पे वैल्यू में लिख देता हूँ गोल्ड, मतलब मेरी थीम का नाम क्या हो गया, मेरी थीम का नाम यहाँ पे गोल्ड हो गया। फिर दूसरा पैरामीटर होता है टाइप। तो info.yml file जो होती है वो आप मॉड्यूल के लिए भी बनाते हैं और थीम के लिए भी बनाते हैं। तो यहाँ पे टाइप में अगर आप थीम बना रहे हैं तो थीम डिसाइड करना पड़ेगा और अगर आप यहाँ पे मॉड्यूल बना रहे हैं तो मॉड्यूल लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में होता है बेस थीम। अगर आपको कोई बेस थीम बनानी है तो आप बेस थीम रखेंगे, नहीं तो यहाँ पर फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। अभी मैं फॉल्स लिख देता हूँ, अगर आपको पास कोई बेस थीम है तो आप यहाँ पर उस बेस थीम को रखेंगे। फिर होता है डिस्क्रिप्शन, है ना, फिर होता है डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पे थीम का डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं कि माय फर्स्ट ड्रूपल थीम, ये डिस्क्रिप्शन हो गया थीम का, ठीक है। उसके बाद में होता है कोर, इसके बाद आता है ड्रूपल कोर। तो कोर के लिए Drupal 8 और Drupal 7 में कोर वर्जन रिक्वायर्ड 8 और 9 दोनों हम रख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से ये कोर वर्जन होता है। तो ये होती है इन्फो फाइल, है ना। इन्फो फाइल में कुछ कंडीशन होती है कि जो इन्फो फाइल का नाम है वो dot info dot Y M L extension के साथ सेव होगा। दूसरी कंडीशन इसमें ये होती है, दूसरी कंडीशन है ना, जो नाम है वो dot info dot Y M L file के साथ होगा। दूसरी कंडीशन इसमें ये है कि जो फाइल का नेम है वो लोअर केस से स्टार्ट होना चाहिए और हम लोग इसको लोअर केस से स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट लेटर जो है, फर्स्ट लेटर जो है वो लोअर केस होना चाहिए और अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं और कोई भी स्पेशल जो कैरेक्टर्स होते हैं वो हम लोग यहाँ पे यूज नहीं करेंगे। तो ये कुछ कंडीशन है इन्फो फाइल के नेम में कि lower case start with the letter, है ना, और use the underscore, space, space की जगह हम अंडरस्कोर कर सकते हैं और no other character, special character जो है वो इसमें नहीं हो सकते। तो ये कंडीशन है और इस तरीके से इन्फो फाइल बनती है, ठीक है। अब जब इन्फो फाइल बन जाएगी तो इसका इम्पेक्ट क्या होगा वो मैं आपको दिखाता हूं। तो हम लोग चलते हैं ड्रूपल ड्रुपल एडमिन के अंदर। तो ये देखिए ड्रुपल एडमिन में मैंने क्या किया, यहाँ पे ड्रुपल एडमिन को मैंने यहाँ पे ड्रुपल एडमिन को लॉगिन किया है। एडमिन को लॉगिन में मैं यहाँ थीम पे गया, तो ये थीम में जो डिटेल ये दिखाई दे रही है ये इन्फो फाइल से ही आ रही है। ये डिस्क्रिप्शन है, ये जो है वो थीम का डिस्क्रिप्शन है, और ये जो है ड्रुपल थीम, और ये जो है वो, ये जो थीम है वो बाल्टिक थीम है, जो ड्रुपल की कोर थीम है, वो इसमें यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन है। तो ये कुछ, ये जो डिटेल आ रही है ये इन्फो फाइल से आ रही है, ठीक है। इसके अलावा और क्या हो सकता है इन्फो फाइल में, तो उसको देखने के लिए मैंने एक इन्फो फाइल भी यहाँ पे ओपन कर रखी है। तो हम लोग वार्टिक थीम की ये इन्फो फाइल है, ठीक है। अब इस फाइल में क्या क्या चीज होती है, ठीक है। ये जैसे कि मैंने बताया ये कोर चीज थी जो हमने डिस्कस की थी, नेम हो गया, टाइप हो गया, फिर वेज थीम हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, कोर, क्योंकि ये कोर थीम है इसलिए अगर यहाँ पर हम लोग कस्टम बनाएंगे तो हम लोग यहाँ पे ड्रुपल का जो वर्जन है वो हम लोगों को यहाँ पे लिखना पड़ेगा, जो कि मैंने यहाँ पे लिख रखा है। ये कुछ इस तरीके से core requirement Drupal 8 comma Drupal 9, ये हमको यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर हम लोग यहाँ से अब लोग अब, अब हम लोग अगर जाते हैं इस थीम फाइल में, तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो है हमारा यहाँ पे कुछ लाइब्रेरी ऐड हो रही है, करेक्ट। यहाँ पे कुछ लाइब्रेरीज ऐड है, तो इस है ना, यहाँ पे कुछ लाइब्रेरी है, और लाइब्रेरी का क्या मतलब है, है ना, ये लाइब्रेरी का मतलब है यहाँ पे ये सीएसएस और javascript से है, ये कुछ फाइलें बनी हुई है लाइब्रेरी की, है ना, ये कुछ फाइलें बनी हुई है, तो ये उससे मतलब है। तो अगर देखिए ये इन्फो फाइल में ये तो बेसिक डिटेल हो गई, यहाँ से यहाँ तक का डिटेल तो बेसिक हो गया। फिर यहाँ पर आपने इस लाइब्रेरी को डिफाइन किया और इसमें सीएसएस और एचटीएमएल डिफाइन है, ठीक है। ये कुछ एडिशनल लाइब्रेरी हो गई है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे रीजन होते हैं, तो ये जो रीजन होते हैं ये भी हमको इन्फो फाइल में डिफाइन करना होते हैं। इन रीजन का क्या मतलब है, तो जब आप आपके सिस्टम में जाएंगे, जब आप ड्रुपल के अंदर जाएंगे और यहाँ पे आप स्ट्रक्चर में ब्लॉक लेआउट पे जाएंगे, तो जो रीजन है, रीजन से तात्पर्य क्या है यहाँ पे कि ये जो हेडर बना हुआ है या फूटर बना है, कंटेंट एरिया है, वो सभी रीजन है।
इस रीजन को हम लोग यहाँ पे इन्फो फाइल में डिफाइन करते हैं, ठीक है। अभी मैं जैसे मैंने ब्लॉक लेआउट पे क्लिक किया तो ब्लॉक लेआउट पे आप देखोगे तो आपको रीजन दिखाई देंगे। तो वो सारे जो रीजन है, जैसे आपके आपको हेडर चाहिए, आपको प्राइमरी मेन्यू दिखाना है आपके पेज पे, आपको सेकेंडरी मेन्यू दिखाना है, आपको फूटर दिखाना है, स्लाइडर दिखाना है, कंटेंट एरिया दिखाना है, तो ये सब चीजें यहाँ से होगी। अगर मैं यहाँ पे गया, यहाँ पे मैंने इसको क्लिक किया तो यहाँ पे आपको सारे रीजन जो है वो दिखाई देंगे, ठीक है। अभी ये पेज लोड हो रहा है, तो ये सारे रीजन जो है वो यहाँ पे डिफाइन होते हैं, जो कि हमारी थीम का लेआउट डिफाइन करते हैं। तो इन्फो फाइल में बेसिकली आप यहाँ पर बेसिक डिटेल ये रखेंगे, है ना। उसके बाद में आप लाइब्रेरी यहाँ पर ऐड करेंगे। लाइब्रेरी मतलब सीएसएस और एचटीएमएल, जो भी आपको सीएसएस चाहिए और जो भी आपको javascript चाहिए वो लाइब्रेरी से आएगी। और यहाँ पे आप डिफाइन करेंगे रीजन्स। तो रीजन्स ये सारे रीजन है, आप देख रहे हैं यहाँ पे ये हेडर जो है वो एक रीजन है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो है ये भी एक रीजन है हमारे पास, है ना। नेविगेशन भी एक रीजन है हमारे पास। फिर ये सारे रीजन कहाँ पे डिफाइन होंगे? ये रीजन जो है वो हमारे इस इन्फो फाइल के अंदर ही डिफाइन होंगे। ये सारे वो रीजन है जो यहाँ पे डिफाइन हुए हैं, तो ये सारे रीजन यहाँ पे डिफाइन होंगे। तो इस तरीके से हम लोग इन्फो फाइल बनाते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं अब एक नई थीम बनाता हूँ, ठीक है। मैं एक नई थीम बनाता हूँ और उस नई थीम के अंदर मैं आ, सारे जो डिटेल है वो डिफाइन करता हूँ। तो मैं मॉड्यूल्स थीम्स के अंदर कस्टम के अंदर गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने, ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये मैंने मॉड्यूल्स थीम कस्टम, कस्टम के अंदर आप देख रहे हैं एक सिल्वर थीम बनी हुई है। तो मैं एक नई थीम बना रहा हूँ, तो मुझे उसकी इन्फो फाइल बनानी है। तो मैंने यहाँ पे नया फोल्डर ऐड किया और मैंने लिख दिया गोल्ड, क्योंकि मुझे गोल्ड थीम बनानी है, राइट। अब यहाँ पर ये जो फाइल है इसको मैं सेवस कर देता हूँ। मैंने सेवस किया और वेव के अंदर गया मैं, माय प्रोजेक्ट के अंदर गया, थीम्स के अंदर गया मैं, थीम्स के अंदर गया, थीम्स के अंदर में मैंने क्या किया, यहाँ पे कस्टम में गया और गोल्ड में गया। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इसको gold dot info dot Y M L कर दूंगा, ठीक है। तो ये मेरी गोल्ड थीम हो गई। थीम का नाम मैं यहाँ पे गोल्ड कर देता हूँ। टाइप थीम हो गया, बेस थीम में मैंने फॉल्स रखा है, ठीक है। अभी यहाँ पे मेरे को जो स्ट्रिंग मैंने यहाँ यूज की थी, कौन सी स्ट्रिंग मैंने यहाँ यूज की थी, है ना, यहाँ पे मुझे क्या चाहिए था, मुझे यहाँ पे रखना पड़ेगा core underscore version underscore requirement, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे आ, यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा core underscore version underscore requirement, ठीक है। और इसमें मुझे लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा इसमें मेरे को, एट और नाइन, मतलब एट और नाइन ये लिखना पड़ेगा मेरे को, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे मुझे ये एट और नाइन जो है वो मैं यहाँ लिख देता हूँ। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे एट और नाइन को ये लिख दिया, ठीक है। अभी डिस्क्रिप्शन में मैं यहाँ लिख देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैं लिख देता हूँ माय गोल्ड थीम। तो मैंने लिख दिया माय गोल्ड थीम, ये हो गया माय गोल्ड थीम, ठीक है। अब लाइब्रेरीज, तो मैंने अभी कोई लाइब्रेरी डिफाइन नहीं की है, लेकिन मैं डिफाइन करूंगा तो आगे आने वाले सेशन में हम लोग देखेंगे लाइब्रेरी किस तरीके से डिफाइन होगी। तो यहाँ आएगा थीम का नेम, तो ये मैंने लिख दिया गोल्ड थीम का नेम, और इसको हम लोग हटा देते हैं यहाँ से, तो हम लोगों ने इसको हटा दिया और ये सीएसएस भी हमने पूरा हटा दिया, तो ये हो गया। अब यहाँ पे मुझे रीजन है, तो रीजन में मुझे प्राइमरी मेनू नहीं चाहिए, सेकेंडरी मेनू नहीं चाहिए, हाईलाइटर चाहिए मेरे को, तो मैंने हाईलाइटर पे गया। फीचर टॉप नहीं चाहिए मेरे को, वो मैंने हटा दिया। वेट क्रम मुझे चाहिए है, कंटेंट चाहिए है, स्लाइड बार फर्स्ट नहीं चाहिए, सेकंड नहीं चाहिए, और मुझे फूटर, चलो फूटर मुझे चाहिए, तो मैंने इतना रख दिया, first second third fourth fifth, इतने रीजन मुझे चाहिए, तो मैंने इतने रीजन डिफाइन कर दिए। तो ये जो मेरी थीम है वो गोल्ड डिफाइन हो गई। अब मैं क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ ड्रूपल के एडमिनिस्ट्रेटर के अंदर और अपेयरेंस में जाता हूँ, अपेयरेंस में जाऊंगा और मैं फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करता हूँ, एक बार क्लीन कैशे कर देता हूँ। तो अपेयरेंस में यहाँ पे मुझे गोल्ड थीम जो है वो दिखाई देगी, ठीक है। इतना मैंने यहाँ पे सब कुछ लिख दिया है। ये डेटा जो है मेरा माई गोल्ड थीम और ड्रूपल कोर, ये इन्फो फाइल में मैंने रीजन डिफाइन कर दिए हैं, ये सारे रीजन मेरे को दिखाई देंगे और ये थीम डिस्क्रिप्शन और सारी चीज। तो मैंने यहाँ पे जैसे ही कैशे मेरा क्लियर होगा, यहाँ पर मेरे को मेरी एक थीम और दिखाई देगी जो कि गोल्ड थीम होगी, ठीक है। एक थीम और दिखाई देगी जिसको मैं क्या बोलूंगा, जिसको मैं यहाँ पे गोल्ड थीम बोलूंगा। तो यहाँ पे हम लोग रिफ्रेश करते हैं इस पेज को।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये गोल्ड थीम हमारी आ गई है, यहाँ पे नो स्क्रीनशॉट और ये हमारी थीम का नेम हो गया और यहाँ पर माय गोल्ड थीम हो गया। ठीक है, अब इस थीम को, ये जो रीजन है ये हमको इसके लिए पूरा थीमिंग टेम्पलेट हमको बनानी पड़ेगी अलग-अलग रीजन के लिए, वो हम देखेंगे किस तरीके से बनती है। लेकिन इन्फो फाइल का यही रोल है। तो हम लोगों ने देखा किस तरीके से इन्फो फाइल का रोल है एक theme development में। ठीक है, तो ये देखिए ये स्क्रीनशॉट भी आ गया। ये स्क्रीनशॉट कैसे आया है ना, तो स्क्रीनशॉट लाने के लिए मुझे क्या करना होगा, स्क्रीनशॉट लाने के लिए मेरे को यहाँ स्क्रीनशॉट पीएनजी के फॉर्मेट में रखना पड़ेगा। स्क्रीनशॉट नाम से फाइल जो रहेगी पीएनजी के फॉर्मेट में वो यहाँ पे स्क्रीनशॉट आ जाएगा थीम का। तो इस तरीके से हम लोग एक थीम को डिजाइन कर सकते हैं, इन्फो फाइल को, सॉरी इन्फो फाइल को हम लोग डिफाइन कर सकते हैं।